नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैंने ये स्पेशल टाइप पकौड़े बनाए हैं और शेप भी कुछ स्पेशल देने की ही कोशिश की है। आप देख सकते हैं, ये है आ, केले के जो तना होता है या केले का पेड़ कह लीजिए, जो भी आप कह सकते हैं, उसके पकौड़े हैं। और ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बने थे, बहुत ही स्पाइसी से, जिनको तीखा सा पसंद है ना तो इसका फ्लेवर भी कुछ तीखा सा ही होता है और बाकी सारी चीज़ें जो ऐड की हैं वो भी तीखी तीखी ऐड की हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये है केले का तना और केले का पेड़ जिसे हम कहते हैं, जो इसी की मजबूती से जो खड़ा रहता है पेड़, ये वही है। मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। अब हम यहाँ पे इसको कट कर लेंगे। तो इसे थोड़ा काटने में दिक्कत होती है। आपके पास कोई तेज़ धार वाली चीज़ें हो ना जिसे आसानी से कट सके, तो आप उससे काट लीजिएगा। ये देखिए, मैं यहाँ पे चाकू की मदद से ही पूरी अच्छी तरीके से इसे काट रही हूँ। तो इस तरीके से आप इतना इतना पहले मोटा मोटा कट कर लीजिए और उसके बाद ना ये देख सकते हैं, तो इसमें इस तरीके की ना ये देख सकते हैं कुछ झिल्ली, मतलब क्या कहें, कुछ ऐसे ना रेशा रेशा सा निकलता है। तो उस रेशे को साइड कर लेंगे, जितना रेशा आपसे निकले हटा लीजिएगा। तो ये देख सकते हैं मैंने ही जो इतना मोटा मोटा मैं काट सकती थी काट लिया। उसके बाद धीरे धीरे जो है वो ऐसे छोटा छोटा आप कट कर लीजिएगा। पहले मोटा मोटा काट लीजिए, फिर इसको छोटा छोटा आप कट कर लीजिए। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, तो सारा ही जो है इसे कट कर लीजिएगा, क्योंकि अभी क्या होगा ना, इसका हमें एक दरदरा सा पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए, मैंने बहुत जितना मतलब बहुत ज़्यादा कट करने की ज़रूरत इसलिए भी नहीं है क्योंकि अभी यहाँ पे मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है मिक्सी का जार और इसमें ये डाल देंगे। बहुत ज़्यादा एक बार में मत डालिएगा, नहीं तो वो घूमेगा नहीं। तो थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे डालिए और यहाँ पे पानी बिल्कुल मत ऐड कीजिएगा, इसमें ऑलरेडी बहुत पानी होता है, पानी ये रिलीज़ करेगा। तो इसका ढक्कन लगा के इसे पीस लेंगे और इसे मैंने पीस लिया है। ये देखिए, इसका टेक्सचर मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ आपको कितना पीसना है। बस ये देखिए, तो इतना दरदरा आप पीसिए, थोड़ा खड़ा खड़ा इसमें रहना चाहिए, बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। इसलिए मैंने कहा था कि आप पानी बिल्कुल भी मत ऐड कीजिएगा। देखिए बिना पानी के भी कितना ये गीला है। अब यहाँ पे किसी बर्तन में इसको निकाल लीजिए। मैंने सारे स्लॉट्स में इसको पीस लिया है। उसके बाद इसमें जो चीज़ें आपको ऐड करनी है वो आप कट करके रख लीजिएगा। जैसे मैंने यहाँ पे ऐड किया है धनिया, प्याज और थोड़ी खूब सारी सी हरी मिर्च। तो ये दो प्याज है, थोड़ा सा धनिया है और हरी मिर्च आप देख सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी आप हरी मिर्च डाल सकते हैं। कम तीखा खाते हैं तो कम डालिए, बच्चों के लिए स्पेशली बना रहे हैं तो तीखा कम डालिएगा।
अब यहाँ पे सारी चीज़ें हम ऐड कर देंगे और एक चीज़ कहना चाहूँगी कि यहाँ पे ज़्यादा मसाले मत ऐड कीजिएगा। जब भी हम किसी सब्ज़ी या किसी ऐसी चीज़ को खाते हैं ना तो उसके जो नेचुरल फ्लेवर होता है ना, उसको टेस्ट, उसका टेस्ट बरकरार रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है besan. besan भी बहुत ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा। मैंने यहाँ पे पाँच चम्मच besan का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जो है लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी कश्मीरी मिर्च आप ऐड करना चाहें तो कर लीजिए। साथ ही ऐड की है थोड़ी सी हल्दी। तो इसलिए मैंने कहा इसके अलावा आप कुछ भी ज़्यादा मसाले मत ऐड कीजिएगा। besan भी मैंने आपको कहा कि पहले एक बार में ही ऐड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और इसको आपस में मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। जैसे हम कोफ्ते के लिए रेडी करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से इसको रेडी करना है। मुझे besan थोड़ा कम लगा तो मैंने यहाँ पे तीन चम्मच और besan ऐड किया है। तो अगर मैं बता दूँ काउंट करके तो टोटल पाँच चम्मच पहले और तीन चम्मच अभी, टोटल आठ चम्मच बे, मैंने besan का इस्तेमाल किया है। तो देख सकते हैं ये रेडी हो गया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा lemon juice डालिएगा, बस इतना ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं। एक जो मसाले जो होते हैं ना, उसके उसके टेस्ट को थोड़ा सा डाउन करने के लिए यहाँ पे कि मसालों का जो फ्लेवर हो वो ऊपर ना आ जाए, इसलिए मैंने थोड़ा lemon juice का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे मैंने ये इस शेप में बनाने की कोशिश की है। आपको नॉर्मल शेप में बनाना है तो बना सकते हैं, और शेप का मुझे नाम नहीं पता, मैंने बस ऐसे ही ट्राई किया। और ऑयल पहले से ही गर्म करने रखा हुआ था, रिफाइंड है, और सारे ही जो है एक एक करके इसमें डाल दिए हैं। तो देखिए आपको मैं दिखाती हूँ कि इस तरीके का जब गोल्डन सा अच्छा सा कलर आ जाए ना, ये देखिए, तब आप यहाँ पे इन्हें निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके मैंने फ्राई किए और इसे एक प्लेट में निकाल लिया है, ये देख सकते हैं। तो इस तरीके का गोल्डन कलर आ जाए तो आप निकाल लीजिएगा। और सारे ही इस तरीके से मैंने ट्राई किए हैं और इसे मैंने यहाँ पे जो है सॉस के साथ रखा है। अगर आप चाहें तो green chutney, धनिया की चटनी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया हो, रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।